हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चलेगी। बच्चों, class-12 physics ncert में चैप्टर 12 चल रहा है, जिस चैप्टर का नाम है परमाणु। परमाणु में लगातार मैं आपको वीडियोज लेक्चर प्रोवाइड कर रहा हूं, जिसमें आज का टॉपिक है रदरफोर्ड का परमाणु माडल। रदरफोर्ड का परमाणु माडल आप लोग तो सीखोगे बच्चों, इसके पहले हमने आपको कराया था अल्फा कणों के प्रकीर्णन संबंधी रदरफोर्ड का प्रयोग। ये प्रयोग अलग है, प्रयोग हमने कराया था, ये क्वेश्चन था, देख लीजिए, नहीं तो लोग कंफ्यूज हो जाए कि सर वहां भी रदरफोर्ड का परमाणु माडल आपने बता दिया, यहां भी, अरे थोड़ा सा डिफरेंस है। उस दिन के लेक्चर में लास्ट में मैंने परमाणु माडल भी प्रस्तुत कर दिया था, लेकिन आज का थोड़ा सा लेक्चर डिफरेंस है। आज इसकी कमियों के बारे में भी चर्चा करेंगे। ये आपने पढ़ा था अल्फा कणों के प्रकीर्णन संबंधित रदरफोर्ड का प्रयोग, जिसमें आपको ये डायग्राम मैंने प्रोवाइड कराया था, जिसमें मैंने बताया था कि सन 1911 में रदरफोर्ड ने अपने सहयोगी गाइगर और मार्सडन की सहयोग से एक प्रयोग किया था, जिसमें स्वर्ण पात्र पर अल्फा कणों की बौछार की थी और अल्फा कणों की बौछार के बाद उन्होंने निष्कर्ष निकाला था कि भाई साहब परमाणु जो होता है खोखला होता है, नाभिक पे धनावेश होता है, संपूर्ण द्रव्यमान निहित रहता है और इलेक्ट्रॉन चारों ओर चक्कर लगाते हैं। तो उन्होंने क्या लिया था, एक यहां पर देख सकते हैं शीशे का बॉक्स लिया था, जिसके अंदर रेडियो एक्टिव पदार्थ रखा था। इस रेडियो एक्टिव पदार्थ से अल्फा कण तीव्र वेग से निकलती है। इसे संकीर्ण बनाने के लिए दो ईंटों का सहारा लिया था, वो भी लेड का ईंट था, डी वन डी टू। अब इसको स्वर्ण पात्र में गुजारा था, क्योंकि ये अल्फा कण संकीर्ण होकर स्वर्ण पात्र पर गुजरते हैं। इसको देखने के लिए भाई साहब यहाँ पर एक संसूचक लगाया था, जो देख सकते हैं यहाँ पर एक सूक्ष्मदर्शी जुड़ा हुआ है पर्दे एस पर, ठीक है। अब यहां से जब अल्फा कणों की बौछार की गई तो देखा गया कि कुछ अल्फा कण सीधे निकल जा रहे हैं, कुछ अल्फा कण अधिक कोण के साथ विचलित हो जा रहे हैं, कुछ अल्फा कण एक डिग्री के साथ विचलित होता है या वापस हो जाता है। ये सब कुछ देखा गया इस स्वर्ण पात्र में। और फिर निकाला भैया निष्कर्ष कि जब अल्फा कण बाहर चले जाते हैं, इसका मतलब ये हुआ कि अधिकांश भाग खोखला है, और यदि अल्फा कण विचलित हो रहा है मतलब नाभिक पर धनावेश होगा, और यदि अल्फा कोण वापस हो, अल्फा कण जो है वापस हो रहा है या एक डिग्री कोण के साथ विचलित हो रहा है, मतलब नाभिक पे कहीं ना कहीं धनावेश इतना मजबूती के साथ कठोर है कि वो टकराकर वापस हो जाता है। विचलित होने का तात्पर्य तो ये है कि अल्फा कण हमारा धनावेश है और नाभिक में कहीं ना कहीं धनावेश है, जिसके कारण से हमारे अल्फा कण विचलित हो रहे हैं। तो ये उन्होंने अपने प्रयोग में बताया। वो 10 मिनट 15 मिनट का लेक्चर मैंने अभी यहाँ पे 2 मिनट में आपको समझा दिया। इसी को आगे बढ़ाते हुए अपना निष्कर्ष निकाला कि भाई साहब यदि देखिए पहला तीन निष्कर्ष तो क्लियर है। तीन निष्कर्ष का मतलब जो हमने पहले स्टार्टिंग में बता दिया भाई साहब कि यहां पर देखो एक डायग्राम और मैं आपको दिखा रहा हूं, इस डायग्राम में थोड़ा सा और आपको क्लियर होगा कि अल्फा कणों को स्वर्ण पात्र में गुजारा गया जो अत्यंत पतला है, 2.1 point one into ten to the power minus seven metre.
स्वर्ण पात्र पर गुजारा गया तो अल्फा कण कुछ यहाँ पर अधिकांश अल्फा कण सीधे निकल जाते हैं, कुछ विचलित हो जाते हैं और बहुत ही कम मात्रा में वापस आ रहे हैं। इससे निष्कर्ष ये निकाला कि अल्फा कण पन्नी को पार कर सीधे निकल जाते हैं, मतलब खोखला भाग है। यदि अल्फा कण प्रक्षेपित हो रहे हैं तो परमाणु के अंदर धनावेशित कण है। यदि अल्फा कण पीछे आ रहे हैं, वापस आ रहे हैं, अर्थात संपूर्ण धनावेशित केंद्र एक निश्चित बिंदु पर केंद्रित है। अब इसी के आधार पर उन्होंने बताया, पहला जो मॉडल था उनका, ये है हमारा मेन परमाणु मॉडल। परमाणु के बारे में जो मॉडल प्रस्तुत हुआ तो प्रयोग था, प्रयोग से निष्कर्ष था, लेकिन मॉडल ये है कि परमाणु के समस्त द्रव्यमान और समस्त धनावेश उसके केंद्र पर बहुत ही छोटे भाग में, जिसे नाभिक कहते हैं, संकेंद्रित रहता है। ठीक है, देखिएगा, परमाणु है, परमाणु का जो धनावेश और द्रव्यमान है, है ना, उसके केंद्र पर क्या रहता है बच्चों, संकेंद्रित रहता है। मतलब एक छोटा सा परमाणु होगा, तो यहां पर मैं एक परमाणु बनाता हूं, देखिएगा थॉमसन का परमाणु मॉडल आपने पढ़ा था, और उन्हीं को थोड़ा सा है ना असफल करते हुए इन्होंने अपना प्रयोग आगे बढ़ाया और बोला नाभिक एक ऐसा है जहां पर संपूर्ण धनावेश है, इसी नाभिक पर पूरा धनावेश केंद्रित है, इसी नाभिक पर धनावेश केंद्रित है। ये किसने बताया? ये भाई साहब रदरफोर्ड ने पहले प्रयोग में बताया। दूसरे प्रयोग में बताया कि इसका आकार जो होता है दस के घात माइनस दस तो होता है, लेकिन जो त्रिज्या है वो दस घाते माइनस पंद्रह मीटर, मतलब इससे दस घाते पांच गुना कम, यानी जो आपके नाभिक का आकार है दस घाते माइनस पंद्रह मीटर के क्रम का होता है, जो परमाणु के आकार का लगभग दस घाते पांच गुना छोटा होता है, क्योंकि परमाणु का आकार होता है दस घाते माइनस दस मीटर। ठीक है, पहला पॉइंट तो आपने समझा कि जो धनावेश है और समस्त द्रव्यमान है वो परमाणु के केंद्र में ही केंद्रित रहता है, जिसे हम नाभिक कहते हैं। यहां से पड़ा नाभिक नाम। थॉमसन का जब परमाणु मॉडल पढ़ रहे थे, नाभिक की किसी प्रकार से खोज ही नहीं हुई थी। यहां से नाभिक शब्द मतलब केंद्रित होता है जहां पे, उसको नाभिक नाम दे दिया गया। और दूसरे नंबर में बताया कि नाभिक का आकार दस घाते माइनस दस मीटर और जबकि परमाणु का आकार दस घाते माइनस, सॉरी, नाभिक का आकार दस घाते माइनस पंद्रह मीटर जबकि परमाणु का आकार दस घाते माइनस दस मीटर होता है, इसलिए पांच दस घाते पांच गुना छोटा होता है नाभिक का आकार। तीसरे नंबर में इन्होंने यह बताया, जो बाद में असफल हुआ, कि इलेक्ट्रॉन इसके चारों ओर घूमते रहता है। देखो भाई पेन भी धोखा दे दिया, चलो भैया रिफिल निकल जाओ। इलेक्ट्रॉन जो है इसके चारों ओर घूमता रहता है, एक निश्चित कक्षा में नहीं, बस घूमता रहता है बस। लो भाई, इलेक्ट्रॉन घूमते रहते हैं, ये बता दिया उन्होंने। और यही सबसे बड़ी कमी उनकी आगे चलकर बोर ने फिर जो बोर का, बोहर का परमाणु मॉडल आप पढ़ोगे तो यही कमी को दूर किया बोहर ने। उन्होंने कहा कि एक स्पेसिफिक क्लास, मतलब एक निश्चित कक्षा पे घूमता है। इन्होंने ये बताया बस नाभिक के चारों ओर घूमता रहता है, नाभिक के चारों ओर घूमता रहता है वृत्तीय मार्ग पर। परमाणु के अंदर जो इलेक्ट्रॉन है वो स्थिर नहीं रहते, बल्कि नाभिक के चारों ओर क्या करते रहते हैं, घूमते रहते हैं। यही उनकी सबसे बड़ी कमी हुई। जो इलेक्ट्रॉन है नाभिक के चारों ओर क्या करते हैं, घूमते रहते हैं, परिक्रमा करते हैं। और यही एक अगला नियम बना कि भाई जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो धनावेश के बराबर होते हैं। नाभिक में जितना धनावेश है उतना ही इलेक्ट्रॉन चारों ओर घूमता रहता है। ठीक है, तो चार पॉइंट हैं इनके मुख्य रूप से। अपने मॉडल में चार एक प्रकार से प्रस्तुति दिए। पहले नंबर में इन्होंने ये कहा कि जो नाभिक का समस्त धनावेश है और द्रव्यमान है वो परमाणु के बीच में केंद्रित रहता है, बिल्कुल सेंटर पॉइंट में केंद्रित रहता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, नाभिक। ये हमारा नाभिक कहलाया, इसमें संपूर्ण धनावेश केंद्रित है। दूसरे नंबर में उन्होंने ये कहा कि नाभिक का आकार दस घाते माइनस दस मीटर, जबकि परमाणु का आकार दस घाते माइनस, अरे फिर से बोल दिया उल्टा, नाभिक का आकार दस घाते माइनस पंद्रह मीटर है ना, जबकि परमाणु का आकार दस घाते माइनस दस मीटर होता है, अर्थात दस घाते पांच गुना छोटा होता है नाभिक। तीसरे नंबर में यह बताया कि जो नाभिक के चारों इलेक्ट्रॉन हैं उनकी जो संख्या है लगभग नाभिक पे उपस्थित धनावेश की संख्या के बराबर है। हम समझा रहे हैं आपको, लिखना कैसे वो भी आपको बताएंगे। फिर चौथे नंबर में बताया कि जो परमाणु के अंदर इलेक्ट्रॉन है स्थिर नहीं रहते, अपितु वृत्तीय मार्ग पर नाभिक की परिक्रमा करते रहते, घूमते रहते हैं। इन्होंने ये नहीं बताया कि एक निश्चित कक्षा पे ही घूमते हैं, उन्होंने ये बताया कि घूमते रहते हैं, बस लो भैया घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं, परिक्रमा करते रहते हैं। वृत्तीय गति के लिए उन्हें आवश्यक अभिकेंद्रीय बल नाभिक के धनावेश और इलेक्ट्रॉन के मध्य लगने वाले स्थिर वैद्युत आकर्षण बल से प्राप्त होता है। उन्होंने ये बताया कि उनके बीच जो बल प्रदान होती है वो बीच में आपका धनावेश है और आपका इलेक्ट्रॉन उसके चारों ओर है, तो वो गति कर रहा है, तो दो आवेशों के बीच लगने वाले बल को कूलाम बल कहते हैं। चैप्टर वन में आपने पढ़ा ही लिया, ठीक है, कूलाम साहब का नियम चैप्टर वन में आपने पढ़ा ना, तो उन्होंने कहा ये जो इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं ना वो कूलाम बल के कारण हो रहे हैं, स्थिर वैद्युत आकर्षण बल जिसे कहते हैं। ठीक, तो ये चार नियम थे। ठीक है, तो देख सकते हैं नाभिक का आकार दस घाते माइनस पंद्रह मीटर के क्रम का होता है, जो परमाणु के आकार का दस घाते माइनस दस मीटर की तुलना में दस घाते पांच गुना छोटा होता है। नाभिक के चारों ओर दस घाते माइनस दस मीटर त्रिज्या के खोखले गोले, ये लो गोले भैया, गोले के चारों ओर इलेक्ट्रॉन वितरित रहते हैं, इलेक्ट्रॉन वितरित रहते हैं। किसी भी परमाणु के समस्त इलेक्ट्रॉनों का कुल ऋणावेश नाभिक के धनावेश के बराबर होता है। मैंने पहले बता दिया था कि जितना भी ऋणावेश है वो धनावेश के बराबर है। अगला नंबर था, परमाणु के अंदर इलेक्ट्रॉन स्थिर नहीं रहते, अपितु वृत्तीय मार्ग पे नाभिक की परिक्रमा करते रहते हैं और वृत्तीय मार्ग के लिए आवश्यक अभिकेंद्रीय बल नाभिक के धनावेश, नाभिक के धनावेश और इलेक्ट्रॉनों के मध्य लगने वाले वैद्युत आकर्षण बल से प्राप्त होता है। यदि इलेक्ट्रॉन स्थिर रहते तो स्थिर वैद्युत आकर्षण बल के कारण वो नाभिक में गिर जाते। उन्होंने ये भी बताया था कि भाई साहब यदि वो स्थिर नहीं है बल्कि वो घूमते रहते हैं, यदि स्थिर रहते तो वो गिर जाते। ये ट्वेल्थ क्लास के लिए है, इलेवेंथ क्लास का बच्चा इसे नहीं समझ पाएगा। यदि इलेवेंथ क्लास का कोई बच्चा देख रहा है तो उसको समझ में नहीं आएगा भाई। इनकी कमियों के बारे में बात करते हैं, परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या नहीं कर पाए, बड़ा ही विडंबना है। दो कमियां हैं, रेखीय स्पेक्ट्रम की व्याख्या ना कर पाना, ठीक है, परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या ना कर पाना, इनकी दो कमियां हैं बच्चों। यहां पर आप पहला नंबर लिखिएगा, परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या ना कर पाना, ठीक है। क्या बच्चों, परमाणु का स्थायित्व, ठीक है, इसका मैं थोड़ा सा आपको डिटेल समझाऊंगा, अभी आप समय दीजिए मुझे। दूसरे नंबर पे रेखीय स्पेक्ट्रम की व्याख्या, रेखीय स्पेक्ट्रम की व्याख्या, स्पेक्ट्रम की व्याख्या। चूंकि अभी एक चीज तो इनके नियम में आपने समझा कि जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो नाभिक के चारों ओर खोखले भाग पर चक्कर लगाते रहते हैं, किसी एक निश्चित कक्षा में नहीं, बस परिक्रमा करते हैं, वृत्तीय मार्ग पर परिक्रमा करते हैं। ये पहला कंडीशन उन्होंने बताया कि यदि एक परमाणु है, परमाणु में नाभिक है और नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन परिक्रमा करता है, बस परिक्रमा करता है। और बच्चों ये त्वरित इलेक्ट्रॉन सदैव विद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न करते हैं, क्योंकि जब इलेक्ट्रॉन के गति में परिवर्तन होगा तो भाई त्वरित इलेक्ट्रॉन होगा जो सदैव विद्युत चुंबकीय तरंग उत्सर्जित करता है। अतः नाभिक के चारों ओर घूमते हुए इलेक्ट्रॉन में ऊर्जा की कमी होगी कि नहीं होगी? आप ही बताओ, जब भाई साहब इलेक्ट्रॉन गति करता है, कंपन करता है, तो वहां से निकलता है विद्युत चुंबकीय तरंग, और जब ये नाभिक के चारों ओर गति करते रहेंगे और विद्युत चुंबकीय तरंग उत्सर्जित होते रहेगा, तब इन इलेक्ट्रॉनों की ऊर्जा में क्या आएगी, कम हो, कमी आएगी, और ये थोड़ी थोड़ी धीरे धीरे करके पास आते जाएंगे और अंत में क्या हो जाएगा, ये आकर के नाभिक में गिर जाएगा। नाभिक में गिरेगा कि नहीं? और जब इलेक्ट्रॉन नाभिक में गिर जाएगा तो फिर इसके परमाणु का स्थायित्व की व्याख्या ही कहां हो गया पाए भैया, वो तो इलेक्ट्रॉन भी आकर वहीं पे गिर गया।
स्थायित्व की व्याख्या नहीं कर सके कि किस कारण ये स्थायी है। इन्होंने ये बताया कि नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, वृत्ति मार्ग पर परिक्रमा कर रहे हैं, लेकिन इन्होंने ये नहीं बताया कि भाई साहब एक निश्चित कक्षा, एक निश्चित ऊर्जा वाले कक्षा पे ही इलेक्ट्रॉन घूमते हैं। उन्होंने बस इतना बता दिया था कि इलेक्ट्रॉन चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन आगे ये निष्कर्ष निकाला कि भाई मान के चलते इलेक्ट्रॉन चारों ओर चक्कर लगाते हैं और जब गति करते हैं त्वरित इलेक्ट्रॉन पर सदैव विद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न, उत्सर्जित होती है। जब इलेक्ट्रॉन त्वरित होता है, त्वरित विद्युत आवेश पर सदैव विद्युत चुंबकीय तरंगें उत्सर्जित होती है। तो नाभिक के चारों ओर घूमते हुए इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में कमी होगी कि नहीं? इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में कमी होती जाएगी और जब कम होता जाएगा तो आकर्षण करेगा अंदर वाला, ऊर्जा कम होती जाएगी तो आकर्षण करेगा, जब आकर्षण करेगा धीरे धीरे घूमते घूमते आकर के नाभिक पे गिर जाएगा। इस कारण से परमाणु के स्थायित्व की व्याख्या नहीं कर सके। पहला कारण था बच्चों। दूसरा जो था रेखिल स्पेक्ट्रम, उसके बारे में समझते हैं। देखिएगा, रेखिल स्पेक्ट्रम की व्याख्या ना करना कारण था। देखिए दूसरा नंबर थोड़ा सा आप लोग लिख लीजिएगा, रेखिल स्पेक्ट्रम। अब इन्होंने ये बताया कि जो परमाणु है उसका नाभिक है धनावेश, इलेक्ट्रॉन किसी भी कक्षा में घूमता रहता है। जैसे मान लीजिए इलेक्ट्रॉन यहां से चला, ऐसे घूमा, फिर ऐसे घूमा, फिर ऐसे घूमा, बस वृत्ति मार्ग पर घूम रहा है। अब जब आप ही बताना, यहां पे आसानी से चक्कर लगा लिया था, थोड़ी दूर गया थोड़ा और कम आवृत्ति हुआ, थोड़ी दूर गया और कम आवृत्ति हुआ, और थोड़ी दूर गया और, और कम आवृत्ति हुआ। मतलब इन इलेक्ट्रॉनों की आवृत्ति में परिवर्तन हो रहा है। क्या हो रहा है? आवृत्ति में परिवर्तन हो रहा है। हो रहा है कि नहीं? और जब आवृत्ति में परिवर्तन हो रहा है मतलब हर आवृत्ति पर ये विद्युत चुंबकीय तरंग उत्सर्जित करेंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन गति कर रहा है, विद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न होगा। और कहने का तात्पर्य ये हुआ कि हर आवृत्ति पर ये यदि विद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न करती है, इससे ये निष्कर्ष निकलता है कि एक से अधिक इलेक्ट्रॉन वाले भी यहां पर संभव गति करेंगे, विद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न करेंगे, और इन्हीं विद्युत चुंबकीय तरंग से एक स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है। तो एक से अधिक इलेक्ट्रॉन वाले भी यहां पर विद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न कर सकते हैं, इस, स्पेक्ट्रम प्राप्त हो सकता है। जबकि जो रेखीय स्पेक्ट्रम होता है केवल एक इलेक्ट्रॉन वाले परमाणु ही प्रदर्शित करते हैं। लेकिन उन्होंने ये बताया कि सभी संभव वृत्ति मार्ग पर गति कर सकते हैं, आवृत्तियां लगातार बदल सकती है, और जब आवृत्तियां बदलती रहती है तो सभी संभव आवृत्ति के लिए विद्युत चुंबकीय तरंग उत्सर्जित होगी ना भाई, क्योंकि ये बोला ना पास में भी कंपन कर सकता है, दूर भी कंपन कर सकता है। इसका मतलब है कि सभी प्रकार के इलेक्ट्रॉनों की आवृत्तियां बदल सकती है, फलस्वरूप इसमें बदलती हुई विद्युत चुंबकीय तरंगें उत्सर्जित होगी जो कि सतत स्पेक्ट्रम के रूप में होगी। अब ये जो सतत स्पेक्ट्रम है केवल एक ही परमाणु के लिए होता है, लेकिन इन्होंने तो भैया सॉरी एक ही इलेक्ट्रॉन वाले परमाणु के लिए होता है, लेकिन इन्होंने बता दिया कि भाई साहब, इन्होंने ये बताया कि इसमें जो इलेक्ट्रॉन घूम रहा है इनकी कमी ये थी कि ये, ये निश्चित कक्षा में नहीं घूम रहा है। इसका मतलब ये कि बार-बार कई आवृत्तियों में घूम रहा, आवृत्ति बदल रही है, तो कई सारे इलेक्ट्रॉन इसके एक साथ स्पेक्ट्रम दे सकते हैं, सतत स्पेक्ट्रम मिल सकता है। इसका मतलब आप लोग नहीं समझ रहे हैं, फिर से एक बार समझिएगा भाई। रदरफोर्ड की ये कमी थी कि निश्चित कक्षा न बताना। उन्होंने बताया कि भाई साहब इस मॉडल के अनुसार इलेक्ट्रॉन जो है सभी संभव त्रिज्याओं की वृत्ति मार्ग पर घूम सकता है, पास में भी, दूर में भी, और आगे भी। मतलब इलेक्ट्रॉन यहां है तब पर भी, यहां भी है तब पर भी, यहां भी तब पर भी, यानी अलग-अलग त्रिज्या पर ये इलेक्ट्रॉन घूम सकता है। और जब घूम सकता है तो आवृत्ति इनकी अलग-अलग हो जाएगी। फलस्वरूप निष्कर्ष निकाला गया कि विद्युत चुंबकीय तरंग उत्सर्जित होगी। तो भाई हर एक जगह का इलेक्ट्रॉन, भाई बाद में बोर साहब आए ना, बोर साहब ने समझाया कि इलेक्ट्रॉन एक निश्चित कक्षा में घूमती है, उन्हीं के आधार पर निष्कर्ष निकाला गया कि भाई साहब ये अलग-अलग आवृत्ति पर विद्युत चुंबकीय तरंग उत्पन्न करती है। मतलब एक ही पर एक ही इलेक्ट्रॉन वाले परमाणु नहीं बल्कि एक से अधिक इलेक्ट्रॉन वाले परमाणु भी इसके आधार पर सतत स्पेक्ट्रम दे सकते हैं, जो कि संभव नहीं है, इसलिए उनका असफल था। तो ये दो कारण हैं जिसको सब लोग समझ भी नहीं पाते ना, इसको सबको समझ में नहीं आ पाते भैया। यह तभी संभव है जब परमाणु केवल कुछ निश्चित आवृत्ति में ही विद्युत चुंबकीय तरंग उत्सर्जित करें। रेखीय स्पेक्ट्रम तभी प्राप्त होगा जब इलेक्ट्रॉन एक निश्चित आवृत्ति में ही कंपन करे। सतत मतलब उसी क्रम में स्पेक्ट्रम मिले, रेखीय स्पेक्ट्रम उसी क्रम में मिलता रहे, बदले नहीं। भाई आवृत्ति बदलेगा तो स्पेक्ट्रम तो बदलेगा। और इन्होंने क्या बताया था रदरफोर्ड ने, बोले भैया सभी आवृत्तियों पे हर, हर कक्षा में घूम सकता है, तो भाई आवृत्ति बदलेगा, एक इलेक्ट्रॉन वाला भी हर संभव दिशाओं में घूम सकता है, उसके अनुसार तो भाई सभी के सभी परमाणु रेखीय स्पेक्ट्रम दें, लेकिन यह संभव नहीं है। ओके, आप लोग इतना तैयार कर लेना। मेरा उद्देश्य था भाई कम ही समय में समझाने के लिए, लेकिन क्या करें यार, लेक्चर लंबा होने के पीछे रीजन है कि आपको वास्तविक रूप से जो चीज आपके सिलेबस में उसको मैं समझा पाऊं। ओके बच्चों, फिलहाल आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर कर दें। नोट्स लेना तो कॉन्टैक्ट नंबर मैं हमेशा देता हूं, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। आप लोग इसी नंबर पर कांटेक्ट करके नोट्स ले लीजिए। हाँ बच्चों, छोटा सा अमाउंट लगता है लेकिन फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं दिया जाता है। हैंड रिटन नोट्स इसी प्रकार से प्रॉपर रूप से दिए जाते हैं। वीडियो और प्लस नोट्स दोनों की सहायता से आपकी तैयारी बेहतर हो सकती है। जय हिंद, वंदे मातरम।